नमस्ते विद्ध्यार्थिमित्रों आजे आपने धोरण 11 पार्ट 2 नू चेप्टर नंबर 3 जोगवाईयो औने अनामतो विशे अभ्यास करीशू चेप्टर नंबर 3 छे आपनो सेना विशे चे जोगवाईयो औने अनामतो परिक्सान यंदर आनू वेटेज घणो ओछू होए चे और आनी अंदर जी सब्दोनो उप्योग करेलो चे ते तमने धोरण अग्यार औने धोरण बार नी अंदर घणो उप्योग मा आउसे अने अना करणे तमारी घणी बदी समस्याओ जे छे अनामतो जोगवाईयो भंडोडने रिलेटेड ते दूर थासे एल्ले आ चेप्टर तमारे समझवो खूबत जरूरी छे पहला नबर नो क्वेश्चन छे कि अनामत नो अर्थ सूधाय चे मतलब कि अनामत नो अर्थ आपो तो अनामत नो अर्थ जवाब नी अंदर कि भवीश्याने लक्षमा राखी ने नफा माथी अलग फाडवेल बिजनस करिये चे ने बिजनस मां दर वर्षे सू कमाता होई चे नफो कमाई चे आज ये नफो कमाई चे तेमाथी थोड़ाक रूपिया साइड मां मुकी राखी ये अलग फाडवेल रकम ने आपड़े सू कहिये चे अनामत तरीके ओड़कवा मां आवे चे स्विक्रूत हिसाबी सिध्धान्त अनुसार जानीती अथ्वा अजानीती आकस्मिक जरूरियातों ने पहुंची वड़वा मां टे नफा मां थी अलग फाडवेल रकम ने अनामत तरीके ओड़कवा मां आवे चे स्विक्रूत हिसाबी सिध्धान्त अनुसार जानीती अपने पहले थी खबर होई तेवी अथ्वा तो अजानीती आकस्मिक जरूरियातों कि आपने खबर जैके कदा चावी जरूरियात उबी थसे किटला थसे ते खबर न थी, थसे के नई ते भी थोड़ूग अउठळ छे, पण ए जरूर यातो ने पहुंची पढ़वा माटे, नफा माथी आपड़े अलग जे रकम फाडवी ने राखी मुखिये छे, तेने सेना तरीके ओडखवा माँ आवे छे, अनामत तरीके अवे छे, टूक माँ जो आजे ये तो आपड़े, कि टूक माँ कोई चोकस उद्देश थी, कि उद्देश वगर नफा माथी जे अलग रकम फाडवा माँ आवे छे, तेने अनामत कहवा माँ आवे छे, कोई उद्देश थी भी राखे ली होए, कि भविश्यमाँ लग फाडवेल रकम छे तेमा थी आपड़े कारीगर ने रूपया चुकवी देईसू, अनामत नफा नुकसान फाडवनी खाते थी उभू करवा माँ आवेचे। के जहरा आपड़े वार्षी की साबो बनाईसू, तेरा खाता बनावा पड़ते, तो अनामत ने क्या थी उभी करवा माँ आवेचे। आपड़े वस्तूओ अनामत तरीके उडखवा माँ आवेचे। फरिती वाद करिए, सामान्य अनामत, कारीगर अकसमात वडतर भंडोड, रोकान वदघट अनामत, डिवीडन्ड समतूला भंडोड, मुडी परत अनामत, अने डिबेंचर परतनिदी। अनामत तरीके उडखवा माँ आवेचे। सेकेंड नमबर नो आपड़ों क्वेश्चन छे कि धन्धा मान अनामत नू महत्वसू छे। सामात अनामत साइड माराखी मुखवा माँ आवेचे। आपड़े जे नफोक माई ये आचे। यहमाती सामात बचत करवा माँ आवेचे भविश अनामाते। यह जवाब चे। पहिलों के धन्धानी आर्थिक प्रवाही परिस्थिती मजबूत बने छे। अनामतो साइड माराखवा ती धन्धानी आर्थिक आने प्रवाही परिस्थिती के भी बने छे। के भविश्यमा जहहरे तमने नाणा 송वेचे। से नहीं आपड़े पोतेज रूप्या जो बचावी ने राखया हासे तो ये बचावेला रूप्या आपड़े आपड़ा धंधानी माटे उप्योग करी सके सू एटले आपड़ी पासे धंधानी अंदर रोकड़नी प्रवाही परिस्थिती जे छे एके भी बनसे मजबूत ब जाए और आपड़ी पासे रूप्या पड़े आ होई तो आपड़े पड़ेला रूप्या नो उप्योग करी सके चे बवीश्यमा अचानक कोई खर्च आवी जाए तो ये खर्च ने करवा माटे भी आपड़ी पासे रूप्या अलग थी पड़ेला चे तो आपड़े ए करता हो ये थोड़ा वर्सों वीती जाए पछी आपड़ेव विचार ये चलो हवे आपड़े आपड़ा बिजनसने विश्त्रण कर वो जोईये negotiya तो ते विश्त्रण करवा माटे बिजनसने वधारवा माटे आपड़े बहारथी जे भंडुड भेगू करिए छे तेना करता आपड़े सामना मतों नी उप्योग करीने आंत्रिक भंडोडनों सु करी सकीये छे उप्योग करी सकीये छे चोथा नंबर नी अंदर छे लाबा गाडा नी जवाबदारियों चुकवा उप्योगी बने छे के लाबा गाडा नी जवाबदारियों चुकवी होई तो अत्यार्थी नफा मा थी थोड़ा थोड़ा रूपया साइड मा मुकी राख्या होई ये पण भविश्यमा कोई वर्षे बराबर परिस्तिती ना आवी अनुकुड परिस्तिती ना आवी जना कारणे धन्धामा सुधयू नुकसान थयू तो आवी परिस्तिती नी अन्दर पण आपड़े अनामत स्वरूपे बचाविल रकम माथी इकविटी होल्डरोंने नफा माथी थुड़ो गणो भाग आपी सकिये छे डिवीडंड स्वरूपे अने लास्ट नंबर माँ लखेलू छे कि धन्धामा रोकड रकम नी तरलता जाडवा उप्योगी बने छे कि जिटला रूपिया अनामत तरीके बचाविने राख्या छे ते आपड़ी रोकड तरलता नी जे जरूरत छे तेने भविश्यमा सु करीदे से पूरी गरे छे एक तो महसूली अनामत होई छे अने सेकेंड नंबर नी कई अनामत होई छे मोडी अनामत फरीथी जोव विद्याती मित्रों के अनामतों ना प्रकार जणावो तो अनामतों ना किटला प्रकार छे टोटल बे तो अनामतों ना टोटल बे प्रकार छे महसूली अनामत अने मो विसिष्ट अनामत एटले सु अने तेना प्रकार जणावो, कि विसिष्ट अनामत एटले सु तेना प्रकार जणावो, तो विसिष्ट अनामत कोणे कहवामा आव से विध्यार्तिमित्रों, तो नियत हेतु माटे जे अनामत नफा नुकसान भाडवनी खाते थी उभू करवा आमा आवे छे तेने विशिष्ट अनामत कहे छे एनू बिजू नाम सु छे खास अनामत फरी थी नियत हेतू माटे लेके आपड़ो हेतू परफेक्ट छे हेतू चोकर से के आ हेतू माटे ज़े आपड़े जे अनामत उभी करिये छे ते अनामतने सु कहवा मां आवे छे विशिष्ट अनामत के खास अनामत तरीके उड़कवा मां आवे छे फरी थी नियत हेतू माटे छे अनामत नफा नुक्सान फाड़ोनी खाते थी उभू करवा मां आवे छे तेने विशिष्ट अनामत के खास अनामत तरीके उडखवामा आवे छे विशिष्ट अनामत जे हेतू माटे उभू करायू होए ते हेतू माटे जवप्राय तो तेनों हेतू पूर्ण थैल आ अनामत सामान्य अनामत खाते लई जवामा आवे छे यार बाद विसिष्ट अनामत माछ प्रकार प्रकार तो विशिष्ट अनामत इदले के कया कया विशिष्ट इदले के खास हेतु माटे आनामत उभी करवा मा आवे छे तो पेलू छे रोकान वदगट भंडोड के भविश्य यंदर आपणे कोई जग्या ये फईसानू रोकान करेलू होए और भविश्यमा आपणने एव सामत मां जो कोई रुप्या बचे तो तेने सामान्य अनामत खाते ट्रांसफर करवा मा आवे छे सेकेंड नंबर मां छे डिबेंचर परत निधी तो डिबेंचर परत निधी डिबेंचर होल्डरों ने डिबेंचर ना नाना परत करवा मांटे उप्योग करवा मां आवे छे सिंकिंग फंड डिबेंचर परत निधिनोज बीचु नाम छे डिवीडन्ट समतुला भंडोड एक्विटी होल्डरोंने समयसर डिवीडन्ट पूरता प्रमाण मां मड़े ते माटे उभू करवामा आवे छे कारीगर अकसमात भंडोड के कारीगर ने कारखाना मां एटले के आपड़ी कंपनी मां काम करता वखते जो कोई प्रकार नो नुकसान इजा था तो तेने वड़तर आपवामाटे कारीगर अकसमात वड़तर भंडोड उभू करवामा आवे छे त्यार बाद नो क्वेस्चन छे आपणों के गुप्त अनामत एटले सु तो गुप्त अनामत नो मतलब सुतसे विध्यार्थी मित्रों के धन्धानी आर्थिक स्थीती सद्धर बनावा नफा नुकसान फाडवनी खातामा दर्साव्या वगर जे अनामत उभू करवामा आवे छे तेने गुप्त अनामत कहे छे देखो त्यार सुदीना जे अनामत आपणों उपर जोया ते नफा नुकसान फाडवनी खाते थी उभा करवामा आवता हता पन गुप्त अनामत एवु छे कि जे सु जोनी खातामा दर्साव्या वगर जे अनामत उभू करवामा आवे छे तेने गुप्त अनामत तरीके ओडखवामा आवे छे हावे गुप्त अनामत काया होई चे विद्यार्थी मित्रो तो गुप्त अनामत केवी रिते उभू करवा मा आवे चे एले कई प्रवरूती करसो तो तमने उलागे के भी हाँ गुप्त अनामत उभू धवयो चे तो जवाब मा आवसे पहला नंबर मा स्टॉक नू मुल्य ओछू दर्सावी ने सुगरी ने स्टॉक नू मुल्य ओछू ये लेके आखर स्टॉक नू मुल्य ओछू दर्सावी ने के आपड़े बिजनस करता हो ये औने बिजनस ने अंदर आखा वरस दर्मियान गणा बदा माल सामानी खरीदी करी होई वेचान कर आन्फे जे स्टोक वधें छे वरसना आन्फे तेना आखर स्टोक केवामा आवे छे आखर स्टोक नू मुल्य ओचु दर्सावी ने अपड गुपत अनामत्सु गड़ी सके चे वभू करी सके चे एना पछी जुवा जईए तो आकस्मिक जरूर यातो वधू दर्सावी ने भविश यानी अंदर जे जवाबदारी उभी थवानी छे आकस्मिक जवाबदारी एकले एवी जवाबदारी के जे आपने खबर नती के आउसेज, थसेज, चुकवीज पड़से पड़ कदाच आवी कोई जवाबदारी अकस्मा ते उभी थाए ते चुकववा माटे आपने रूप्या साइड मा मुकी राखिये छे तो तेने आकस्मिक जरूरीयतों के एवा मा आवे छे, अनने जे जरूरत करता वधु दर्शावी ने आपने गुप्त अनामत उभू करी सकिये छे 3000 नंबर माचे संसईत देवाने खरेखर देवा तरीके दर्शावीने गहा केस करें वही का FERG चेBO चर्ण केस आपडे जीती जीए तो आपडे एक भी रुपयों चुकवानों न थी, अन्य केस जो सामेवाड़ों वैक्ती जीती जाए तो आपडे एने लाख रुपयां चुकवा पड़े, परन्तु हजु केस नो कोई नेड़ थयो न थी, त्या सुधी ए प्रकारना देवा ने संसई कित देव गणवा मां अवे, किकेस आपड़े जीती जी जी है तो आपड़े रूपिया ना भी चुकवा पड़े तो आवा देवाने खरेखर देवा तरीके दर्शा अवा मां अवे इविद इते गुपता नामा दोभु करी सकाई छे गसारानी जोगवाई जरूर करता वधारे दर्सावी ने त्यार बाद मूडी खर्च नफा नुकसान खाते दर्सावी ने ज्यारे मूडी खर्च तो क्या दर्सावा मा आवे छे पाका सर्वया मा मिलकत लेना बाजु दर्सावा मा आवे पण मुडी खर्च ने नफा नुक्सान खाते दर्सावी देवा मा आवे तो अपन गुप्त अनामत उभू करी सकाई छे अने लास्ट वे छे खरे खर थेल खर्च करता वधारे खर्चा दर्सावी ने तो दरेक सिचुएशन मा एव उच छे कि तमें जे प्रकार नों खर्चो करो जो तेना करता जो तमें खर्चो वधारे दर्सावी तो ए तमें गुप्त अनामत उभू करी राया छो तेम गणवामा आवसे एना पच्छी नों क्वेस्चन छे मुडी अनामत इटले सू हवे मुडी अनामत इटले सू थासे के मुडी नफामा थी उभू करवामा आवेल अनामत ए मुडी अनामत कहे छे हावे मूडी नंफा माती उभू करवा माँ आवेल नंफा वत में क्यो अनामत कहवा माँ आवेजे मूडी अनामत हवेने अपने आठमा नंबर नो क्वेश्चन मूडी नफाना चार उदा हरण आपो तो मूडी नफो कोणे के वाई? के पहला नंबर नी अंदर के कायमी मिलकत अने रोकान वेंचता थहल नफो के आपड़ा धन्दा नी अंदर कायमी मिलकतो छे जे जमीन, मकान, फर्नीचर, यंतर वाहनो आब अधी मिलकतो अथवा तो कोई जगे रोकान गरिऊ होई अने रोकान वेंची देए अने जे नफो थाई छे तो ते नफाने आपड़े मूडी नफा तरीके उडखिये छे अने आ मूडी नफाने मूडी अनामत खाते लईजवा मा आवे त्यार बाद छे कायमी मिलकत ना पुनह मुल्यां करनो नफो कि आपड़ी पास एक कायमी मिलकतो पड़ी छे पड़ आपड़ी एक कायमी मिलकतो तो घणा वरसो पहला खरी देली असे अवे घणा वर्सों पहला खरी देली असे जनके जमीन छे, मकान छे, फरनीचर छे तो आ मिलकतों आपड़े आथी 5-10 वरस पहला जो खरी दी होए तो आथी 5-10 वरस पहला आपड़े समझीलो यहने 20 लाक मा खरी दी होए तो सु आजे 5-10 वरस पहला जो खरी देली मकान नी किम्मत आजे 20 लाक नी जगे 30 लाक होए मतलब के आजे आपड़े आने बजार मा वेंचवा जई है तो 30 लाक रूपया उपजे छे तो ज्यारे पन मिलकत नों पुना मुल्यांकन करवा मा आवे त्यारे तेने बजार किम्मत दर्सावा मा आवे तेले मिलकत नी किम्मत मा 10 लाक रूपया नों वधारो थायो छे तेवू आपड़े कई सकीए अने ये जे 10 लाख रूपिया नो वधारो थायो छे तेने मूडी नफो केवाए जे मूडी अनामत खाते ट्रांसफर करवा मा आवे चोथा तीजा नबर माचे कंपनी ना सेर के डिबेंचर बाहार पाडता मडेल प्रीमियम के कंपनी जरे से वधारे भावे बहार पाड़े अने जी वधारे भावे बहार पाड़े चे तेने प्रीमियम केवा मा आवे चे अने आ प्रीमियम पेटे जी रकम मड़े चे तेने पण मुडी नफो केवामा आवे चे छिले तेने मुडी अनामत खाते ट्रांसफर करवामा आवे अने कम्पनी नो नोधनी पहला नफो के कम्पनी सरू करी होई कोई नो चालू बिजनस खरीदी ली तो होई हवे ए बिजनस खरीदी वखते सामेवाड नी कोई पेधी होई हवे आपने एनों बिजनस खरीदी ले और नाना नी चुकवणी करीदी ओडले आज थी जी एनों बिजनस स्ू थही जसे आपडों थेी जसे पड़ नफो爹ोणी न थी तो एनों नोधनी करावया सुधी नो सम जे छे ते समय दर्म्यान जे भी नफो थाई छे तेने कई नफो केवा मां आवे छे मुडी नफो ने मुडी नफो क्या ट्रांसपर करवा मां आवे मुडी अनामत खाते तो अनामत भंडोड एटले सू नो जवाब छे अनामत नी रकमनू धन्धानी बहार जामिन गिरियों मां रोकाण करवा मां आव्यू होए तो तेने अनामत भंडोड कहे छे के अनामत भंडोड नू मतलब सू छे के अनामत नी रकमनू हवे आपने अलग अलग अनामत तो जोई के भी सामानी अनामत छे मुडी अनामत छे कारी करकस मात वर्तर भंडोड अनामत छे तो आप अनामत आपने साइड मां भेगी तो करी राखी छे पण जो आ अनामत आपन आपने अंदरज राखी मुकी एतो बिजनस नी अंदरज पड़ी पड़ी वध्वानी न थी तो आपने सु करिये छे कि भी अमुक अनाम तो एवी छे कि जेनो बिजनस नी बाहार अलग-अलग प्रकार नी जामीन गिरियों मा रोकान करिये दईये छे जेना कारणे आपने तेमा थी दरःसे सु मड़तू रहसे व्याज मड़तू रहसे औने जी आरे आपना ज़ामिन गिरीयों मा रोकान करवा आवियु हो तो तेने आपने अनामत भंडोड तरीके ओडखिये छे एना पछीनों क्वेश्चन छे जोगवाई यो एटले सुँ तो जोगवाई योनों मतला सुचे कि जेनी रकम चोकसरीते नक्की न करी सकाए परन्तु भविश्यनी ओडखी सकाए तेवी संभवी जवाबदारी माटे नफा माथी अलग फाडवेल रकम ने जोगवाई कहे छे जोगवाई नफा नुकसान खाते थी उभी करवाँ माँ आवे तो जोगवाई कोणे क्यावाई छे कि एवी रकम चे कि जेने चोकसरीते नक्की न करी सकाए पन अंदाजी सकाए कि कदाज भविश्य माँ आपड़े सरकारने करवेरा पेटे आटला रूपया नीसू करवी पड़ से चुकवनी करवी पड़ से जहरा आपड़े रीटन फाइल करिये सरकारनी पासे आपड़ो रीटन जाए चेक करवा माँ आवे इंकम टेक्स ओफीसर द्वारा एलोको केलकुलेशन करे तेना आधारे आपनने खबर पड़ से कि किटला करवेरा नी चुकवनी करवा नी से तेया सुधी आपड़े एनो अंदाज अज मेडवी सकी आपने अंदाज थी जी रकमनी गणतरी करिये चे तेने जोगवाई के वह माँ आउसे के जेनी रकम चोकस रिते नक्की न करी सकाई परन्तु भविश यानी ओड़खी सकाई के वहां, जबाबदारी चुकवनी चे खरा, पन केटली चुकवनी चे ते खबर ना थी तेवी संभवित जबाबदारी माटे नफा माथी अलग फाड़वेल रकमने जोगवाई कहे जोगवाई नफा नुकसान खाते थी उभी करवामा आवे चे जोगवाईना चार उदाहरण आपेला चे यहां जोईलो के जोगवाईना चार उदाहरण आपों तो जोगवाईना चार उदाहरण कया चे तो गसारानी जोगवाई घालखादनी जोगवाई करवेरानी जोगवाई जोगवाई घालखाद नी जोगवाई करवेरा माटे जोगवाई समार काम अने नवी नी करण ना हेतू माटे नी जोगवाई जोगवाई ना लक्षणों जनावों तो जोगवाई ना लक्षणों काया चे तो जोगवाई ये चोकस हेतू माटे नफा के आवक माथी अलग फाडवेल सु छे रकम चे उपरना चार जे जोई ने तेज के जोगवाई ये चोकस हेतू माटे करवेरा नी जोगवाई करवेरा जोगवा ये चौकस रिते नक्की न करी सकाई तेवी संभवित खर्च नुकसान के जवाबदारी माटे अलग फाडवेल रकम छे अने लास्ट मां छे जोगवाई नफा नुक्सान खाते थी उभी करवा मां आवे छे तो लक्षणोंनी अंदर पहलू लक्षण कई ओतू जोगवाई ए चोक्कस हेतु मांटे नफा के आवक मांथी अलग फाडवेल रकम छे जोगवाई ए चोक्कस रिते नकी न करी सकाई तेवा संभवित खर्च नुक्सान के जवाबदारी मांटे अलग फाडवेल रकम छे जोगवाई नफा नुक्सान खाते थी उभी करवा मां आवे छे जोगवाई नू महत्व सू छे जोगवाई नू महत्व सूचे चोईलो के धन्धा ना साच्चो अने व्याजबी नफो नुक्सान जानी सकाई छे जो जोगवाई करियो है ने खर्चानी अगाउथी जोगवाई करवा मां आवी होए तो आपने जानी सके छे अपने ख्याल ना आवे के आपने धंधानी अंदर खरेखर नफो के नुकसान के लोगें जोगवाई थी दूर दर्सी तानो सिध्धान्त अमल मा आवे छे जोगवाई थी कईो सिध्धान्त अमली बने छे दूर दर्सी तानो सिध्धान्त के भी आपने भविश्य वीसे विचारी लिदू छे के भविश्य ना अमुक वर्सो पछे आपने कोई मिलकतनी खरीदी करव अने छिल्ला नंबर नी अंदर आवे चे जोगवाई द्वारा धंधानी मूडी जाडवी सकाए जोगवाई द्वारा आउड़े परिक्सानी अंदर ओछा मार्खनू छे पण आउद चेप्टर नी अंदर जे अनामत जोगवाई बंडोड शानूद आमान्य अनामत, कारीगरा कस्मात वडतर अनामत, मुडी अनामत, गुप्त अनामत, अब दी वस्तु ओनी जे वात करे लीचे ते तमने आगड़ना चेप्टरों नी अंदर, धोरण बार नी अंदर, अने कॉलेज मां के गमे ते अभ्यास कर सो ते नी अंदर खुबज अगत् आयाद असे, तो तमने इतली तकलीप भविश्य मां ओछी पड़ से, तो ध्यान राखी ने एक बेवार वीडियो जोई लेजो, अने चेप्टर मां जेतला में सवाल लखाया छे, तेतला तमें उतारी लेजो, थेंक्यू विद्यार्थी मित्रों